Sura mere majjapamma daṭṭhāna veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Buddhaṃ saraṇaṃ.
हमारे जो साथी हैं, संघी जितने भी लोग हैं या जो कंसेप्ट देते हैं, वो इस बात पे बहुत जोर देते हैं कि हमको संघ को बढ़ाना चाहिए, संघ को मजबूत करना चाहिए, संघ की वृद्धि करनी चाहिए। पर क्यों करनी चाहिए? संघ को बढ़ाने से, संघ की वृद्धि करने से, या सीधे सीधे लोगों को ये अपील करने से कि आप संघ में जुड़ो, कोई क्यों जुड़े? जब तक आप उसे पूरा खुल के समझाओगे नहीं और बताओगे नहीं, जुड़ने से और जोड़ने से क्या होता है, जुड़ के और जुड़ के जोड़ के क्या करोगे, इससे क्या फायदा है, क्या नुकसान है, तब तक सामने वाला यही समझता है कि जैसे और संगठन जुड़ेंगे जोड़ेंगे, फिर राजनीतिक पार्टी बनाएंगे, फिर नेता बनेगा, फिर पैसा खाएगा, फिर चंदा लेगा, फिर कहीं मंत्री संतरी बनेगा, कोठी बंगला कार आएगा, ये वाले भी ऐसे ही होंगे। और जब तक वो ऐसा सोचता रहेगा तब तक संघ में वृद्धि नहीं हो सकती, और जब तक संघ में वृद्धि नहीं होगी तब तक आपका जीवन सुखी नहीं होगा। जो लोकतंत्र है, लोक माने होता है लोग, लोग और लोक एक ही शब्द है। लोक को ही बाद में <coughs> लोक कहने लगे। <coughs> लोक माने होता है जनता, पीपल। तो लोकतंत्र मतलब लोगों का सिस्टम जो अपने आप को गवर्न करने के लिए, अपने आप को सुचारू रूप से चलाने के लिए लोग खुद बनाते हैं। इस लोकतंत्र के अंदर युद्ध चलता रहता है 24 घंटे 365 दिन। पर ये जो युद्ध है ये खून खराबे वाला या हथियार वाला या डंडे भाले वाला नहीं होता। कई कई जगह कुछ नासमझदार लोग ऐसा करते भी हैं, पर जो लगातार बड़ा युद्ध चलता रहता है उसमें शक्ति का प्रदर्शन चलता है, यानी शक्ति का प्रदर्शन चलता है। आप में कितनी शक्ति है उसका प्रदर्शन, सामने वाले में कितनी शक्ति है उसका प्रदर्शन। और शक्ति के प्रदर्शन का जो तरीका है लोकतंत्र में, वो है कि लोगों का नंबर कितना है, यानी कितने संख्या में लोग हैं, कितनी उनकी संख्या है, कितनी जनसंख्या है, किसके पास कितने लोग हैं, इसको दिखाने के लिए लोग इकट्ठे होते हैं और एक जगह सभाएँ करते हैं, संगति करते हैं, सम्मेलन करते हैं, रैलियाँ करते हैं, मार्च करते हैं, पैदल यात्रा करते हैं या वर्चुअल मीटिंग करते हैं, पोस्टर छापते हैं, वीडियो भेजते हैं, वीडियो बनाते हैं, ये दिखाने के लिए कि देखो हम इतने सारे हैं, हमसे लड़ना मत, हमसे डर के रहना। ये जो गुण आया है, ये गुण हमें प्राकृतिक रूप से मिला हुआ है। जितने भी जानवर हैं, कोई भी जानवर किसी से भी लड़ना नहीं चाहता। जब कभी उनको सामने कोई और जानवर दिखाई देता है, उनके जैसा या कोई दूसरा, तो दोनों जानवर अपनी शक्ति का प्रदर्शन करते हैं। जैसे मुर्गा जब लड़ता है या मुर्गा के सामने कोई जानवर आ जाए तो वो अपनी बाल गर्दन फुला लेगा, गर्दन मोटी कर लेगा। कोई चिड़िया है या कोई मोर है तो वो अपने पंखों को फैला लेगा और पंखों को फैला के अपना आकार बड़ा कर लेगा। ये उसकी शक्ति का प्रदर्शन होता है कि सामने वाला डर जाए। जो बंदर है वो घुड़की देता है, वो एक साथ ऐसा करता है जैसे हमला कर रहा हो, डराता है, घुड़की करता है, हमला नहीं करता। अकेला कुत्ता भी होता है तो वो भौंकता है, काटता नहीं है। हाँ, अगर वो संग में हो तो काट के फाड़ भी देगा, पर अकेला भौंकता रहता है, शक्ति का प्रदर्शन करता है। ठीक ऐसे ही जो शेर है वो अपने जो मुंह के चारों तरफ बाल होते हैं उनको फैलाकर और बड़ा आकार बना लेता है। जंगल में जब सफारी करने जाते हैं, यानी जीप में बैठ के जब घूमने जाते हैं, तो सामने से अगर शेरों का झुंड या चीतों का झुंड आ जाए तो सफारी का ड्राइवर ये कहता है कि आप जीप से बाहर मत उतरना, अगर आप जीप से बाहर उतर गए तो ये शेर या चीते आपको खा जाएंगे। <coughs> तो उससे पूछा जाता है कि ऐसा क्यों? तो वो कहता है कि ये पूरी जीप को एक ऑब्जेक्ट समझता है, यानी पूरी जीप को एक जानवर समझता है और ये आकार में इससे बड़ा है, इसलिए ये जीप में या जीप में बैठे हुए पर हमला नहीं करता, पर बाहर निकल गए तो हमला कर सकता है। जो जानकार लोग हैं वो कहते हैं कि जंगल में अगर आप जाओ तो जंगल में जाते समय अगर आपको कहीं जानवर दिखाई दे जाए, कोई शेर या चीता, तो आप बैठना मत। अगर आप बैठोगे तो मारे जाओगे, और पीछे मुड़ के भागना भी मत। आप खड़े होना, हाथों को फैला लेना, और कोई कपड़ा हो तो उसको और ज्यादा बड़ा कर लेना, और डरना मत, और आँखों से आँखें मिला के रखना, तो वो थोड़ा गीदड़ भपकी देगा शेर या चीता, उसके बाद चला जाएगा। और ऐसा होता भी है। जो हाथी है वो भी अपने कान खड़े कर लेता है, और जो सांप है वो भी फुंकारता है, अपना फन चौड़ा कर लेता है, ये दिखाने के लिए कि वो बहुत बड़ा जानवर है। ये सारे गुण जानवरों में आते हैं लड़ने के। यहाँ तक कि ये हमने भी, हमारे अंदर भी है, क्योंकि हम भी कभी जानवर रहे हैं। तो जब कभी हम लड़ते हैं या अकेले होते हैं और फंस जाते हैं तो मुंह को फुलाते हैं, नाक से हवा निकलती है, नथुने हमारे फूल जाते हैं, आंखें हमारी चौड़ी हो जाती हैं और छाती एक साथ चौड़ी हो जाती है। यानी हम अपना जितना आकार बड़ा कर सकते हैं कर लेते हैं, और हाथ में कोई डंडा वंडा हो तो उसको लेके तैयार बैठे जाते हैं, वो एडिशनल है। या अगर चार पांच लोग एक साथ हैं तो हाथ पकड़ के एक बड़ा सा घेरा बना लेते हैं सामने वाले को ये दिखाने के लिए कि हम साथ साथ हैं। इससे सामने जो हमला करने वाला होता है वो डर जाता है, डर के चला जाता है, और बिना लड़ाई किए, बिना खून खराबा किए हम युद्ध को जीत जाते हैं, उस समय स्थिति को जीत जाते हैं। इसको शक्ति प्रदर्शन बोलते हैं, शक्ति प्रदर्शन बोलते हैं। लोकतंत्र के अंदर जो हम संगतियां लगाते हैं वो संगतियां हमारा शक्ति का प्रदर्शन है। ये बात जितने भी मीटिंग लगाने वाले लोग हैं, संगति लगाने वाले लोग हैं, उनमें से कुछ को पता है, ज्यादातर को ये पता है कि मैं कोई मीटिंग लगाऊंगा, उसमें लोग आएंगे, उसके फोटो वीडियो रखूंगा, उसके फोटो वीडियो भेजूंगा, उसके बाद किसी पार्टी वाले की मुझ पे कोई रहम करम हो जाएगा, कोई पार्टी वाला आके टिकट दे देगा सस्ते में, या मैं वो फोटो लगा के किसी पार्टी वाले के दरबार में जाऊंगा और कहूंगा कि देखो इतने सारे लोग मेरे साथ हैं, तो कहीं काउंसलर का, एमएलए का, एमपी का कोई टिकट विकट मिलने का जुगाड़ हो जाएगा, या कोई सरकारी पोस्ट वोस्ट कहीं किसी बोर्ड वोर्ड का मेंबर वेम्बर बन जाएगा, तो कोई कार वार मिल जाएगी, कुछ पैसा वैसा मिल जाएगा। अधिकतर लोगों का सिर्फ इतना विजन है, इसलिए वो अड़े रहते हैं कि हम अपनी मीटिंग लगाएंगे, हम लोगों को इकट्ठा करेंगे, तो उनको हाथ पैर जोड़ के लाते हैं, खाना खिलाते हैं, खाने का पैसा इकट्ठा करते हैं। दो तरफ फायदा होता है, मीटिंग लगाने के लिए चंदा मिल जाता है, उसमें से पैसा बच जाता है और मीटिंग लग जाती है, उसके फोटो खिंच जाते हैं, तो कहीं कोई टिकट विकट का जुगाड़ होने की संभावना बढ़ जाती है। नहीं तो फोकट में इज्जत विज्जत तो रहती है।
ये मीटिंग लगाने वाले अधिकतर लोगों का धंधा है। और जो ये जानते हैं कि मीटिंग लगाने से, संगति लगाने से, सम्मेलन लगाने से आगे हम और बड़ा काम कर सकते हैं, वो इस गुमान में रहते हैं, इस अहम और वहम में रहते हैं कि उनकी मीटिंग बड़ी है तो बाकी लोग भी उनके साथ आ जाएंगे कि देखो मेरी मीटिंग बड़ी है। इसलिए मीटिंग लगाने वालों में, सम्मेलन लगाने वालों में कंपटीशन चलता है कि मेरे पास ज्यादा आदमी आए, मेरे पास ज्यादा आदमी आए, और हर आदमी अपनी मीटिंग के आदमियों को बड़ा चढ़ाकर बताता है और झूठ बोलता है। राजनीतिक मीटिंग हो या सामाजिक मीटिंग हो या धार्मिक मीटिंग हो, 2000 कुर्सी होंगी तो 20,000 बताएगा, 500 आदमी होंगे तो 5,000 बताएगा, 3,000 आदमी होंगे तो 30,000 बताएगा। एक जीरो तो सीधे सीधे लगा देते। इस झूठ का नुकसान ये होता है कि जो सामने वाले हैं वो उनकी औकात को जानते हैं और हमारे लोग गुमराह हो जाते हैं कि वहां 10,000 थे, वहां 30,000 थे, वहां 40,000 थे, जबकि ऐसा है नहीं। यानी शक्ति प्रदर्शन तो कर रहे हैं, पर शक्ति प्रदर्शन की बजाय वो अपना छिचोरा जो प्रदर्शन है, कमजोर प्रदर्शन है, झूठा प्रदर्शन है, वो ज्यादा कर रहे हैं, उससे नुकसान हो रहा है, शक्ति प्रदर्शन से फायदा नहीं हो रहा। और अलग-अलग शक्ति प्रदर्शन से ये पता चल रहा है कि इनकी शक्ति अलग-अलग टुकड़ों में बिखरी हुई है, टूटी हुई है। जो उन प्रदर्शनों में जाने वाले लोग हैं उनको बेचारों को इतना ज्ञान नहीं है कि किसी ऐसी जगह शक्ति प्रदर्शन में जाना हमारे लिए मौत का परवाना है, जहां पर काउंटिंग होती है कि हम अलग-अलग टुकड़ों में बिखरे हुए हैं। तो लोग ये सोच के चले जाते हैं, अरे हम इसका क्यों बुरा बने, अच्छा काम कर रहा है, बाबा साहब का नाम ले रहा है, बुद्ध का नाम ले रहा है, महापुरुषों का ही तो काम कर रहा है। ये सोचकर हम चले जाते हैं कि इससे क्या होने वाला है, कुछ ना कुछ तो हो रहा है, अच्छा ही हो रहा है। पर जो कुछ ना कुछ हो रहा है वो अच्छा नहीं हो रहा है, जो कुछ ना कुछ हो रहा है वो खराब हो रहा है, क्योंकि आपके शक्ति का प्रदर्शन तो हो नहीं रहा। आप किसको डराओगे? आप युद्ध के अंदर सामने वाली सेना के 10,000 आदमी और आपके सौ-सौ आदमी 100 जगह टूटे हुए हैं, तो आपका तो शक्ति का विखंडन का प्रदर्शन हो रहा है, शक्ति के टूटने का प्रदर्शन हो रहा है, आपका तो कमजोरी का प्रदर्शन हो रहा है। और कमजोरी के प्रदर्शन से कहाँ फायदा होता है? कमजोरी का प्रदर्शन अगर करोगे तो कौन आपको युद्ध में जीत का सर्टिफिकेट दे देगा, कौन आपकी बात मानेगा?
क्योंकि अगर आप शक्ति प्रदर्शन एक जोरदार बढ़िया करते हो तो उसकी धमक और उसकी गूंज सालों चलती है। जैसे 2 अप्रैल 18 को आपने शक्ति प्रदर्शन किया, वो सच मायने में शक्ति प्रदर्शन था कि आप पूरे भारत में एक साथ सड़क पर उतर आए और आप सिर्फ़ सड़क पर खड़े रहे, सरकार को मजबूर होना पड़ा, लोगों को आपके सामने झुकना पड़ा और उस शक्ति प्रदर्शन को तोड़ने के लिए झूठे झूठे मुकदमे गढ़े गए, लड़कों को जेल डाला गया, अभी तक भी लड़ लड़ के परेशान है ताकि दोबारा इकट्ठे ना हो। और ऐसा काम दोबारा ना हो इसलिए जो छोटे मोटे जो संगठन टाइप के लोग थे उनको पैसे दे देकर आगे बढ़ाया गया ताकि शक्ति प्रदर्शन दोबारा से ना हो और ये इकट्ठे ना हो। ये काम किया गया। तो शक्ति प्रदर्शन में जब टुकड़े किए जाते हैं तो टुकड़े करने वाले को पैसा मिलता है बाहर से भी और अंदर से भी, और उनके टुकड़े मेंटेन किए जाते हैं ताकि वो उन टुकड़ों में अपनी अपनी शक्ति का टूटा विखंडित प्रदर्शन करते रहें और बाकी लोग सुरक्षित रहें, जो उनके एनिमी हैं, जो उनके दुश्मन हैं। ऐसा वो करते हैं और ऐसा उनको पैसा वगैरह मिलता रहता है। इससे जो शक्ति प्रदर्शन करने वाले लोग हैं उनका फ़ायदा रहता है क्योंकि उनको पैसा मिलता है बाहर से भी और अंदर से भी। पर जो शक्ति प्रदर्शन में जाते हैं उनका लगभग सब कुछ जा रहा है, उनके सारे अधिकार जा रहे हैं। ये उनकी समझ में नहीं आ रहा है कि जितना ज़्यादा वो मेहनत करते जा रहे हैं, जितना ज़्यादा शक्ति प्रदर्शन करते जा रहे हैं, उतने ज़्यादा उनके जो अधिकार हैं वो जाते जा रहे हैं। ये उनकी जानकारी में है नहीं। उनको ये गड़बड़ समझ में नहीं आ रही है कि ये हो क्या रहा है, क्या कारण है कि सामने वाला हमारी शक्ति को मानने को तैयार ही नहीं है और लोकतंत्र के अंदर इतने सारे लोगों के होते हुए भी हमारे सारी सारी चीजें क्यों जा रही हैं, क्योंकि शक्ति प्रदर्शन कहीं हो नहीं रहा है। सारा का सारा जो प्रदर्शन हो रहा है वो दिखावा झूठा और विखंडन का हो रहा है, टूटने का हो रहा है। इसको कैसे रोकें, इसका क्या करें, क्योंकि जितने भी शक्ति प्रदर्शन कराने वाली एजेंसियाँ हैं, चाहे वो बाहर से पैसा दे रही हैं, चाहे वो अंदर से चंदा ले रही हैं, यानी हम लोगों से चंदा ले रही हैं या जो हमारे दुश्मन हैं उनसे पैसा ले रही हैं, वो सारे के सारे शक्ति प्रदर्शन किराए के हैं। किराए के कैसे हैं? आपके सामने एक बस खड़ी कर दी जाती है, आओ भाई इस बस में बैठो, दिल्ली चलना है। 10 20 30 50 जो लोग हैं रिटायर्ड हैं या जो ताश खेलते हैं या जो लड़के बेरोजगार हैं या किसी को दिल्ली घूमना है, तो कहता जी क्या होगा? कह रहे भाई 500 रुपया मिलेगा और खाना मिलेगा और आना जाना फ्री मिलेगा। अब कोई आदमी 500 रुपये एक आदमी को देगा, खाना भी देगा और बस भी देगा, झंडा भी देगा, बैनर भी देगा, तो आपको तो दे दिया उसने जो देना है। अब आप उसको क्या दे के आ रहे हैं ये आपको पता नहीं।
ऐसी बसें चारों तरफ लग जाती हैं, उनमें लोग जाते हैं, वहां जाके भीड़ बढ़ाते हैं। उनको ये नहीं पता किसका बैनर है, किसके बिल्ली है, किसका मंच है, क्या इसका पर्पज है। भीड़ के फोटो खींचते हैं और वो आदमी सरकार से बार्गेनिंग कर लेता है।
आपका माइक माइक बंद हो गया सर आपका।
तो आपके इतने सारे जो अधिकार हैं वो चले गए, क्योंकि आपको पता ही नहीं कि वो जो प्रदर्शन था वो क्यों हुआ, कैसे हुआ, किसने किया, कब किया। वो सारा प्रदर्शन खराब चला गया। आपने कभी ये जहमत नहीं उठाई कि हम अपने शक्ति प्रदर्शन को अपने खर्चे से करें, अपने आप जाएं और सबसे पहले हम ये पूछें कि ये शक्ति प्रदर्शन से क्या होने वाला है और ये कौन लोग कर रहे हैं और किस लिए कर रहे हैं, इनके राजनीतिक कनेक्शन कैसे हैं, इनके सामाजिक कनेक्शन कैसे हैं, इनके आर्थिक कनेक्शन कैसे हैं, इनके धार्मिक कनेक्शन कैसे हैं, ये लोग इकट्ठे हैं भी या नहीं हैं, ये अलग-अलग टुकड़ों में हैं और बाकी लोग कितना शक्ति प्रदर्शन कर रहे हैं। एक हफ्ते पहले जो शक्ति प्रदर्शन हुआ था वो किसका था, दो हफ्ते पहले जो हुआ वो किसका था, तीन हफ्ते पहले जो हुआ वो किसका था, ये अलग-अलग हमको क्यों बुला रहे हैं। पूरे भारत में अगर कहीं कोई शक्ति प्रदर्शन हो रहे हैं तो वो हमारे लोग कर रहे हैं, सबसे ज्यादा, सबसे ज्यादा टाइम, सबसे ज्यादा पैसा सब हमारे लोग कर रहे हैं और अधिकार भी उन्हीं के जा रहे हैं। इसलिए समण संघ ने ये सब बातों को देखा और सीखा कि भी पहले कैसे चलता था। तो देखते हैं कि पहले जुम्मे के जुम्मे जैसे इकट्ठे होते हैं जो मुस्लिम लोग हैं, और जैसे संडे के संडे इकट्ठे होते हैं क्रिश्चियन लोग हैं, उनसे पहले हम शनिवार के शनिवार इकट्ठे हुआ करते थे और फोकट में इकट्ठे होते थे और वो हमारा शक्ति प्रदर्शन होता था। हम इकट्ठे हुए, शक्ति अपने आप बन जाती थी और जिसको देखनी है हमारे प्रदर्शन को देखे और बड़ी शांति बनी रहती थी, किसी की हिम्मत नहीं जो आंख उठा जाए, क्योंकि हर हफ्ते मिलना है, कौन लड़ेगा हमसे, कौन आएगा हमसे बढ़ने के लिए। वो शक्ति प्रदर्शन आज भी जो समण संघ है उसी पैटर्न पर करता है, सबको बुलाता है, पूरे समण जितने लोग हैं उनको बुलाता है, समणा समणी आते हैं, परिवार के साथ आते हैं, अपना खाना लाते हैं या अपने खाने का पैसा देते हैं, एक साथ बैठते हैं, उठते हैं, जाते हैं। पर इस शक्ति प्रदर्शन का कहीं कोई मिसयूज नहीं है, इस शक्ति प्रदर्शन का कहीं कोई ऐसा नहीं है कि इसको बेचा जा रहा है या इसकी बार्गेनिंग हो रही है या इस पे लोग नेता बन रहे हैं या किसी पार्टी से संबंधित है या किसी पार्टी को जा रहा है या कोई राजनीतिक दल से है, वो सारी चीजें पहले ही बंद कर दी गई। इसलिए इस शक्ति प्रदर्शन के बड़े मायने हैं, क्योंकि इसमें कोई वीआईपी नहीं है, इसमें कोई नेता नहीं, इसमें कोई मंत्री नहीं, ये किसी के नाम से नहीं आते यहाँ लोग, या किसी पार्टी के नाम से नहीं आते, व्यक्ति के नाम से नहीं आते, वीआईपी के नाम से नहीं आते, अफसरों के नाम से नहीं आते, बड़े-बड़े जो पैसे वाले लोग हैं उनके नाम से नहीं आते, सीधे साधारण लोग सीधे साधारण लोगों के लिए ही आते हैं।
और यहाँ कोई नेता है नहीं और नेता कभी बनेगा नहीं, इसलिए संघ के लिए आते हैं। तो बहुत दिनों बाद हम अपनी शक्ति के प्रदर्शन को सुरक्षित रख रहे हैं और सुरक्षित होके चल रहे हैं। ये शक्ति का प्रदर्शन जैसे जैसे बढ़ता जा रहा है, वैसे वैसे हमारी सुरक्षा की गारंटी बढ़ती जा रही है। जितनी तेज़ी से ये शक्ति प्रदर्शन चलेगा और पूरा हो जाएगा, पूरा होने का कैसे पता चलेगा? एक समय ऐसा आएगा कि जब समण संघ को लोग देखेंगे, समझेंगे और समण संघ की जितने लोग हैं उनके लाभ के लिए खुद ही काम करना शुरू कर देंगे, बिना मांगे। इसका मतलब आपका शक्ति प्रदर्शन पूरा हो गया। और ये धीरे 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 होगा, क्योंकि जिसके प्रदर्शन, जिसकी शक्ति ज़्यादा होती है, उसको कोई नुकसान नहीं पहुंचाता, उससे तो लोग दूर रहते हैं, डर के रहते हैं। कैसे रहते हैं? जैसे एक टीले पर चार बदमाश है और उस टीले पर अचानक कोई लड़की आ जाए जिसने सोना चांदी पहन रखा हो, ऊपर से लड़की, तो उन चारों के मन में, चारों वो बदमाश हैं, उन चारों के मन में व्यभिचार की बात आएगी, चोरी की बात आएगी, उसका सोना चुरा लो, उसके साथ व्यभिचार कर लो। पर उस लड़की के पीछे से निकल के टीले पे एक आदमी और आ जाए तो वो चारों में से थोड़ा सा डर बैठेगा कि भाई एक आदमी और भी है, पर अभी संख्या उनकी दो है और वो चार है, तो डर तो मन में आया, पर हिम्मत उनकी रहेगी कि अभी भी चोरी की जा सकती है, व्यभिचार किया जा सकता है। तो वो कोई अपना हथियार निकालेगा, कोई अपना चेहरे का भाव बदलेगा। फिर उस टीले पे एक आदमी के साथ दूसरा आदमी और आ जाए उस लड़की के साथ, उनकी संख्या तीन हो जाएगी। अब वो अपने हथियारों को थोड़ा इस्तेमाल करने से रुकेंगे कि भाई ये तीन लोग हैं, हम चार काबू कर पाएँगे नहीं कर पाएँगे। और फिर उस टीले के पीछे से दो आदमी और निकल के आ जाएँ तो अब उनकी संख्या चार हो जाएगी और एक वो लड़की है। अब बराबर का मामला है, तो वो देखेंगे कि हमला किया जाए नहीं किया जाए, लूटपाट की जाए नहीं की जाए, व्यभिचार किया जाए नहीं किया जाए। अब उनके मन में घबराहट बहुत ज्यादा रहेगी और वो करने की सोचेंगे भी, करने की नहीं भी सोचेंगे। पर उस टीले के पीछे से चार लोग और निकल आए, अब उनकी संख्या आठ हो जाए और एक लड़की वो हो जाए तो नौ लोग वो हो गए और वो चार हैं। अब वो चारों की हिम्मत नहीं कि उस लड़की के बारे में कुछ व्यभिचार के बारे में सोच भी सकें या कुछ चोरी चकारी का सोच सकें। अगर वो आठों उन चारों से पूछेंगे हाँ भाई तुम क्या कर रहे हो, तो कहेंगे नहीं हम तो बहन जी की सुरक्षा कर रहे थे, देखो हमारे पास ये चाकू तलवार है, कोई आदमी कुछ ना कहे इसलिए हम बहन जी की रक्षा करने के लिए आए। अब वो बहन हो जाएगी उनकी, और वही चाकू और तलवार जो जिसे लूटने का प्लान बना रहे थे वो उसकी सुरक्षा में खुद लगा देंगे।
ये संघ की वजह से होगा, ये शक्ति प्रदर्शन की वजह से होगा। ये शक्ति प्रदर्शन है। जो बुरी चीजें हैं वो आपके फेवर में, आपकी सुरक्षा में आ जाएंगी। यही पुलिस जो आपको प्रताड़ित करती है, आपके शक्ति प्रदर्शन से ये आपकी सेवा में आ जाएगी। यही सरकार जो आपके अधिकार नहीं देती है, आपके शक्ति प्रदर्शन से, आपके संघ के प्रदर्शन से ये आपकी सेवा में आ जाएगी। जैसे दो अप्रैल अठारह को आई थी, यही दुनिया जो आज आपको dalit कहती है, या जो आज आपको बैकवर्ड कहती है, या जो आज आपको बिल्कुल निम्न स्तर का बोलती है, जो आपकी तरफ देखती नहीं है, ये आपको हीरो मानेगी और ये खुद कहेगी ये तो वो लोग हैं जो सम्राट के ashok, सम्राट के समय सम्राट ashok थे, जिनके वंशज थे। हम तो इनके दरवाजे पे हमेशा याचना करते थे, याचक थे, और आज भी हम हाथ जोड़ के इनके याचक ही हैं। इनकी मर्जी है ये हमें देना चाहेंगे या नहीं देना चाहेंगे, पर ये बड़े दयालु हैं, बुद्ध के ये अनुयायी हैं, ये हमेशा हमें देते हैं, ये हमेशा हमारा मान सम्मान रखते हैं, हम तो हमेशा इनके याचक रहे, इनकी प्रजा रहे। संघ से, संघ की शक्ति से ऐसे बड़े-बड़े चेंज होते हैं। और ये कहीं भी आप देख सकते हो, एक आदमी खड़ा हो और उसके साथ में दो आदमी और आ जाएं तो संख्या तीन हो जाती है, तो बल तिगुना हो जाता है और संघ बन जाता है, तो वो दो तीन आदमियों को तो ऐसे ही झपट लेते हैं चलते चलते, जिनका कहीं कोई अता पता नहीं। इसलिए कहा जाता है कि जितनी संगतियां होती हैं उन संगतियों में आपको पूरी शिरकत करनी है, परिवार के साथ करनी है, परिवारों के साथ आना है। छोटा सा ही तो काम है, आपने मौज मस्ती करनी है, आपने वहां पे खूब लोगों से मिलना जुलना है, कौन से आपने वहां हल चलाने हैं, पर आना जरूर है, क्योंकि अगर शक्ति प्रदर्शन नहीं करोगे, संघ का प्रदर्शन नहीं करोगे, तो सामने वाले से फिर खूनी युद्ध करना पड़ेगा आपको। अगर खूनी युद्ध से बचना चाहते हो, हथियारों के युद्ध से बचना चाहते हो, तो इकट्ठे होके अपनी संख्या का एहसास करना पड़ेगा और इस बार ठीक रहेगा। इस बार आपकी संख्या बिकेगी नहीं, क्योंकि पॉलिटिशियन तो संख्या बेच देता है और जो व्यापारी है वो व्यापार में बदल देता है, और जो धार्मिक आदमी है वो आपको ध्रुवीकरण करके धर्म में ले जाके बदल देगा। पर संघ इन सब चीजों से दूर है। संघ में सुरक्षा की गारंटी है और कहीं कोई अनियमितता नहीं होगी इस बार, क्योंकि आप खुद संघी हो, आप खुद संघ चलाते हो, आपकी खुद की जिम्मेदारी है, इसलिए आप अपनी जिम्मेदारी से भागोगे नहीं। इसलिए ये काम बिल्कुल परफेक्ट चलेगा और बिल्कुल ठीक चलेगा। आपको लगातार लगातार सारी संगति में आना है। संकिसा की संगति बारह तेरह की बहुत शानदार रहेगी, परिवार के साथ आइए, मौज मस्ती कीजिए। जो हमारी कौशाम्बी की संगति है वो हमारी तीस तारीख की है, जो लोग जा सकते हैं वहां जाइए कौशाम्बी के अंदर, वहां जाके देखिए संगति क्या है। बिजनौर की संगति हमारी आने वाली है। इसके अलावा जो और हमारी जो संगतियां हैं वो लगातार लगातार, जैसे सात आठ, छह सात आठ की हमारी नागपुर के अंदर है, तीन दिन रेजिडेंशियल है और 25 तारीख को 25 दिसंबर को दिल्ली में एक दिन की प्रोफेशनल्स की है। पर इन सबसे ज़्यादा जो इम्पोर्टेंट है वो है हमारी सालाना की संगति, जिसमें हर एक लोग, हर एक व्यक्ति को आना ही है, परिवार को लाना है, दोस्तों को लाना है, रिश्तेदारों को लाना है, पड़ोसियों को लाना है, लोगों को दिखाने के लिए लाना है कि देखो संघ कैसे काम करता है, क्योंकि संघ की इमेज अभी ऐसी है, लोगों को यही लगता है कि ये भी एक संगठन है। उनको बार बार बताना है कि ये संगठन नहीं है, ये संघ है और ये हमारा संघ है। लोगों को यकीन नहीं होता कि हमारा भी संघ है, इसलिए उनको यकीन दिलाने के लिए लेके आना है। हर हालत में इसकी तैयारी करनी है, क्योंकि सालाना जलसे में अगर दस हज़ार या दस हज़ार से ज़्यादा की संख्या पार होती है तो शक्ति का संरक्षण हो सकता है, संवर्धन हो सकता है। ये शक्ति बढ़ेगी और शक्ति बढ़ेगी तो आगे हमें फिर काम करने में आसानी होगी। और अगर आप अभी नहीं जोड़ पाए, जुड़ने और जुड़ने का काम नहीं नहीं कर पाए, तो फिर आगे बहुत ज़्यादा परेशानी आएगी, क्योंकि जितनी देर से आप जोड़ोगे उतनी देर से आपको लाभ मिलेगा और समय हमारे पास कम है। इसलिए जो जल्दी जुड़ा है उसको जल्दी लाभ लाभ हुआ है, जो देर से जुड़ा है उसको देर से लाभ होगा, और जो जुड़ेगा ही नहीं उसका तो पूरा पूरा सर्वनाश होगा, क्योंकि जो जुड़ते नहीं हैं, जो असंगी होते हैं, उनको तो जंगल में भी कोई ना कोई जानवर खा जाता है जो अकेले घूमते हैं। फिर हमारी तो विसात ही क्या, हमारी तो औकात ही क्या। इसलिए जिद्द हमारी जुड़ने की है, जुड़ेंगे जीतेंगे, जो जो जुड़े हैं वो वो जीते हैं। संघ को नमन करेंगे, संघ को नमामि। जय भीम, नमो बुद्धाय।
आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने फेसबुक पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन ले लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
धम्मं शरणं गच्छामि। धम्मं।
शरणं गच्छामि।
धम्मं शरणं गच्छामि।
सङ्घं शरणं गच्छामि।
सङ्घं शरणं गच्छामि।
द्वितीयंपि बुद्धं शरणं गच्छामि।
द्वितीयंपि बुद्धं शरणं गच्छामि।
द्वितीयंपि धम्मं शरणं गच्छामि।
द्वितीयंपि धम्मं शरणं गच्छामि।
द्वितीयंपि सङ्घं शरणं गच्छामि।
द्वितीयंपि सङ्घं शरणं गच्छामि।
तृतीयंपि बुद्धं शरणं गच्छामि।
तृतीयंपि बुद्धं शरणं गच्छामि।
तृतीयंपि धम्मं शरणं गच्छामि।
तृतीयंपि धम्मं शरणं गच्छामि।
तृतीयंपि सङ्घं शरणं गच्छामि।
तृतीयंपि सङ्घं शरणं गच्छामि।
साधु साधु साधु।